जी हाँ दोस्तों, अभी तक आपको पता चल गया होगा कि भारत के ही एक राज्य Jammu and Kashmir में अभी तक का भारत का सबसे बड़ा लिथियम भंडार पाया गया है और ये लिथियम का भंडार काफ़ी बड़ा है। तो इससे भारत की इकॉनमी पे कैसे असर पड़ेगा और भारत के हर एक नागरिक पे इसका क्या प्रभाव पड़ने वाला है और इससे Jammu and Kashmir का कैसे डेवलपमेंट होगा और वहाँ के नागरिकों को इससे कैसे रोज़गार मिलेगा, तो आज की इसी टॉपिक पे हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं ये सारी बातें। तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि भारत के Jammu and Kashmir राज्य, जो कि भारत का एक केंद्र शासित राज्य है, यूनियन टेरिटरी है, ये लिथियम का भंडार वहीं पे पाया गया है और ये काफ़ी बड़े मात्रा में पाया गया है अभी तक के भारत में। अगर हम इसकी बात करें तो ये जो लिथियम पाया गया है ये प्योर है और 5.9 मिलियन टन्स के मात्रा में ये पाया गया है। उसके बाद अगर हम लिथियम की बात करें तो लिथियम का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा होता है और लिथियम का इस्तेमाल आमतौर पर बैटरीज़ बनाने, सेमीकंडक्टर चिप बनाने और मोबाइल ईयरफोन्स, ब्लूटूथ की बैटरीज़ के लिए होता है और काफ़ी सारे इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स को बनाने में इसका प्रयोग किया जाता है और इससे भारत का चीन पर निर्भरता भी घटेगा। अगर हम पूरे वर्ल्ड की बात करें तो लिथियम सबसे ज़्यादा चिली, ऑस्ट्रेलिया और अर्जेंटीना में पाया जाता है। अगर हम बात करें तो इसका सबसे बड़ा रिजर्व चिली में है और इसका सबसे बड़ा एक्सपोर्टर चिली और ऑस्ट्रेलिया है और इसका सबसे ज़्यादा कंजप्शन इलेक्ट्रॉनिक कंपनियां करती हैं और अमेरिका में इसका काफ़ी ज़्यादा इंपोर्ट किया जाता है क्योंकि वहाँ की बड़ी कंपनियां टेस्ला, फोर्ड और सभी कंपनियां एक्सपोर्ट करती है और हर साल 50 से 60 परसेंट की स्पीड से उसका डिमांड अमेरिका में बढ़ते रहता है। अगर हम लिथियम के बारे में बताएँ तो लिथियम एक एलिमेंट है और ये एक मेटल है और इसका एटॉमिक नंबर की बात करें तो इसका एटॉमिक नंबर थ्री है और इसका मास नंबर 6.941 है और इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करें तो टू वन होता है। और लिथियम का इस्तेमाल आमतौर पर बैटरीज और सोलर पैनल बनाने में होता है, जो कि काफ़ी बड़ा इंडस्ट्री आज के समय में पूरे वर्ल्ड में हो चुका है। ये लिथियम का भंडार Jammu and Kashmir के जम्मू इलाके के रिसाई ज़िले में पाया गया है और ये एक हिंदू बहुमूल्य क्षेत्र है। हम आपको बता दें कि इसको फरवरी 2023 में जोलॉजिकल सर्वे ऑफ India ने डिस्कवर किया था और इससे भारत को ये काफ़ी बड़ा, पूरे भारत में सबसे बड़ा लिथियम का रिजर्व मिला। अगर हम इसकी बात करें तो इससे भारत की इकॉनमी को काफ़ी ज़्यादा बूस्ट मिलेगा और साथ ही साथ भारत के एनर्जी सेक्टर में भी बहुत बड़े चेंजेस आएंगे। और वो कश्मीर जो कभी अपने डर्टी पॉलिटिक्स और टेररिज्म के लिए जाना जाता था, अब वो डेवलप स्टेट बनेगा और साथ ही साथ वहाँ पे कई सारी विदेशी कंपनियाँ आएंगी जिससे वहाँ के लोगों को रोज़गार मिलेगा और वो एक डेवलप स्टेट बन पाएगा और वहाँ पे काफ़ी सारे इन्वेस्टमेंट होंगे और उसकी इकॉनमी भी अन्य राज्यों की तरह स्पीड में डेवलप करेगी और इससे Jammu and Kashmir भी एक डेवलप स्टेट बन पाएगा। तो आज के वीडियो में इतना ही। Thank you for watching.